यह एक निया बार्डर का निए डिजाइन है यह बहुत ही सुन्दर लगता है और बनाना भी बहुत ही आसान है इसको बार्डर में भी डाल सकते हैं और अगर इसमें थोड़ा गैप करके फंदे बीच वाले उल्टे डाल ले तो इसको लेडिज और जैन्ट स्वेटर में भी डाल सकते हैं यह बहुत ही सुन्दर लगेगा इसको जैसे बनाया इसको बनाके दिखाते हैं इसमें पहला फंदा उतार लेना है फिर धागा आगे करना है और एक फंदा उल्टा बनाना है फिर धागा पीछे करना है और यह जो दो फंदे हैं इनको दो का एक बनाना है और इसको उतार देना है और ये जो उपर वला फंदा है इसको उठा लेना है यहां से और इसको दुबारा से बुन लेना है सीधा फिर दागा आगे करके एक फंदा उल्टा बनाना है फिर दागा पीछे करके सेम दो फंदों का एक फंदा करेंगे फिर इसको फिर इसको उतार के ये जो उपर वला फंदा है इसको उठा के इसको दुबारा से सीधा बुन लेंगे फिर दागा आगे करके एक फंदा उल्टा बनाएंगे फिर दागा पीछे करके फिर दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे फिर इनको उतार देंगे फिर ये जो उपर वाला फंदा है इसको उठा लेंगे और इसको भी सीधा बुन देंगे फिर दागा आगे करेंगे उल्टा फंदा बनेंगे फिर दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे दागा पीछे करके दो फंदों का एक फंदा बना के फिर ये उपर वाला फंदा उठा के इसको सिधा बुन लेंगे फिर दागा आगे करके एक फंदा उल्टा और लास्ट का फंदा भी उल्टा बना देंगे फिर ये पहला फंदा उतार लेंगे फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे एक और ये दो फिर ये जो अलग से फंदा आ रहा है इसको दागा आगे करके उतार लेंगे फिर दागा पीछे करके फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे एक और दो फिर धागा आगे करेंगे इसको उतार लेंगे बिना बुने फिर धागा पीछे करके फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे एक और ये दो फिर दागा आगे करेंगे ये फंदा उतार लेंगे फिर दागा पीछे करके दो फंदे सीधे बनेंगे फिर दागा आगे करके इस फंदे को उतार लेंगे फिर दागा पीछे करके इस फंदे को सीधा बन के लास्ट का फंदा उल्टा बना लेंगे यह सारा डिजाइन इसी तरह ही बार्डर का चलेगा और एक बार और बना के दिखाते हैं पहला फंदा उतार लिया दागा आगे किया फिर एक फंदा उल्टा बुना दागा पीछे किया अब यह दो फंदे इकठे ही दिख रहे हैं इनको दो का एक बनाएंगे इनको उतार देंगे फिर उपर वाला फंदा उठा लेंगे और इसको भी सीधा बुन लेंगे फिर दागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे दागा पीछे करेंगे फिर यह दो फंदो का एक फंदा बनाएंगे इसको उतार देंगे उपर वाला फंदा जो है इसको उठा लेंगे फिर इसको सिधा बुनेंगे फिर दागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे फिर दागा पीछे करेंगे दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे फिर उपर वाला फंदा उठा लेंगे इसको सिधा बुनेंगे फिर दा इस वतने को उठा लेंगे और फिर धागा आगे करके एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा फिर उल्टी स्लाई में सीधा फंदा उतार लिया दो फंदे सीधे बुने एक दो धागा आगे किया इस फंदे को उतार लिया तो धागा पिछे किया एक फंदा उतार लिया फिर दागा पीछे किया, दो फंदे सीधे बुने, फिर दागा आगे किया, एक फंदा उतार लिया, दागा पीछे करके, दो फंदे सीधे बुन लिये, फिर दागा आगे किया, एक फंदा ऐसे उतार लिया, फिर दागा पीछे किया, एक फंदा सीधा बुना, और लास्ट का फंदा उल्टा गुंदिया यह इस तरह से आना शुरू हो जाएगा और यह इस तरह से आएगा यह बार्डर का डिजाइन है और जब हम जब इसमें हमने एक फंदा उल्टा डाला है और इसमें मैंने तीन फंदे उल्टे डाले हैं तो इस डिजाइन को हम लेडिस कारडिगन में और जयंट स्वेटर में भी डाल सकते हैं बहुत ही अच्छा लगेगा और इसकी इसमें आप अपनी हिसाब से कम ज्यादा फंदे भी कर सकते हैं